Brijbhushan Sharan Singh मामले में पहलवानों के द्वारा उठाए गए कदम काफ़ी ज़्यादा चर्चाओं का विषय है। जिस मेडल को जीतने के लिए सालों की मेहनत, परिवार से अलग रहना, तमाम बड़ी मुश्किलों का सामना किया, उन्हीं मेडल को फेंकने का फैसला किया पहलवानों ने। इन सब के बीच राजनीतिक पार्टियों ने भी पीएम मोदी पर निशाना साधा। जी हां, कहा यह जा रहा है कि ब्रजभूषण के मामले की वजह से पीएम मोदी भी बुरे फंसते नजर आ रहे हैं। पीएम मोदी पर भी कई सवाल खड़े हो रहे हैं। उनके फैसले पर, उनके जिस तरीके से ब्रजभूषण के समर्थन में अभी तक चुप्पी साधे रखी है, उस पर भी कई सवाल खड़े हो रहे हैं कि आखिर पीएम मोदी कब बोलेंगे, और बोलेंगे तो क्या बोलेंगे, या बोलेंगे ही नहीं, ये सबसे बड़ा सवाल है। क्योंकि ब्रजभूषण बार बार ये कह रहे हैं कि मेरे खिलाफ साजिश हो रही है। अब तो नाबालिग महिला पहलवान के चाचा ने भी ये बात कर दी कि नाबालिग कहीं ना कहीं उसको डेट ऑफ बर्थ गलत दिखाई जा रही है, वो नाबालिग है लेकिन उसकी डेट ऑफ बर्थ कुछ और है। तो इस तरीके से कई सारे खुलासे हो रहे हैं। लेकिन इस मामले पर कहा जा रहा है कि अब हो सकता है कि bjp थक हार कर कोई कड़ा फैसला ले ब्रजभूषण के खिलाफ, क्योंकि ब्रजभूषण के खिलाफ कोई कड़ा फैसला ना ले, लेकिन महिला पहलवानों के लिए कोई बड़ा फैसला ले, जिससे एक ही बात निकल कर सामने आई कि हाँ, देश के पीएम की भी इस मामले पर नजरें हैं। क्योंकि संसद भवन, जो नया संसद भवन बनकर तैयार हुआ, उसके और साथ ही साथ जंतर मंतर के बीच की दूरी ज़्यादा नहीं है, लेकिन बावजूद इसके पहलवान अपनी बात पीएम मोदी तक नहीं पहुंचाने में कामयाब रहे। जिस तरीके से उनको सड़कों पर घसीटा गया, ये देखकर पीएम मोदी का मन भी आहत हुआ होगा। अगर नहीं हुआ होगा तो शायद इंसान कहने लायक यहाँ पर तमाम बातें नहीं हो सकती हैं। फिर तो जिस तरीके से मामला तूल पकड़ रहा है, इस पर विपक्षी पार्टियों ने बहुत ज़्यादा जोर दिया। ब्रजभूषण ने तो ये भी कह दिया कि अब ये धरना प्रदर्शन हाईजैक हो चुका है। इस धरने प्रदर्शन पर बाकी पार्टियां अपनी बात रख रही हैं, ना कि पहलवान अपनी बात रख रही हैं। तो इस धरने प्रदर्शन पर जल्द से जल्द कोई फैसला होना चाहिए। ब्रजभूषण भी यही चाहते हैं कि हम भी चाहते हैं कि जल्द से जल्द यहाँ पर तमाम बातें निकल कर सामने आए और साथ ही साथ ये पता चले कि कौन गुनहगार है। लेकिन पुलिस जांच कर रही है तो पुलिस जांच का सहयोग करना हमारा फर्ज बनता है। पुलिस कहेगी गिरफ्तार हो जाओ तो हम गिरफ्तार हो जाएंगे, पुलिस कहेगी फांसी पे चढ़ जाओ तो हम फांसी पे चढ़ जाएंगे। लेकिन पहले सारी बातें साफ होनी चाहिए, उसके बाद तमाम बातें यहाँ पर जनता के बीच रखी जानी जरूरी है। अब देखते हैं इस मामले पर आगे पीएम मोदी का क्या कड़ा एक्शन रहता है। हम ये नहीं कह रहे पीएम मोदी सीधा ही गिरफ्तारी का फैसला सुना दें, हम ये कह रहे हैं कि पीएम मोदी इस मामले पर अपनी बात रखें कि हाँ, जो कुछ भी हुआ पहलवानों के साथ वो गलत हुआ। आप अपनी राय इस मसले पर जरूर रखिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।